So hi, welcome to thecomputermind. तो यहाँ पर हम सबसे पहले अपने पूरे hacking कोर्स को अपलोड करेंगे। तो सबसे पहले हम एक hacking कोर्स फ्री में आप सबको देने वाले हैं। तो हाँ, हम हर एक ट्यूटोरियल करके निकालेंगे, एक साथ एक वीडियो में पूरा hacking ना निकाल के छोटे-छोटे वीडियोस में हम अपलोड करेंगे। तो इस hacking सीरीज़ में क्या-क्या होगा और दूसरे यूट्यूब में जितने भी ट्यूटोरियल है ऑलरेडी उसमें से क्या इसमें डिफरेंस होगा और क्या बेहतरी होगा, वो सारी चीज़ें आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और देखेंगे इस वीडियो में कि हम क्या-क्या टॉपिक कवर करेंगे। तो सबसे पहले हम इस कोर्स के बारे में जानेंगे, उसके बाद hacking क्या होता है, लिनक्स डिस्ट्रो क्या होता है, क्यों हमें लिनक्स चाहिए hacking करने के लिए, क्यों विंडोज़ में नहीं होता, ये सारी चीज़ें जानेंगे, ये आज के वीडियो में जानेंगे। और उसके बाद हम Kali Linux को कैसे इंस्टॉल करें, Kali Linux क्या होता है, उसे कैसे सेटअप करें, उसके बाद बेसिक्स ऑफ Kali Linux और उसके बाद बेसिक्स ऑफ hacking. तो यहाँ पर बेसिक्स ऑफ Kali Linux हम इसलिए सीख रहे हैं क्योंकि विंडोज़ जो है वो G U I O S operating system है और Kali Linux भी जी यू आई है, बट उसमें टर्मिनल के यूज़ ज़्यादा होता है। इसीलिए हमें Kali Linux के टर्मिनल में बहुत सारे कमेंट सीखना होगा। तो Kali Linux एक कमांड लाइन इंटरफेस है, तो ज़्यादातर काम हम Kali Linux के कमांड लाइन से करेंगे, इसलिए Kali Linux के बेसिक्स कमांड जो है वो हमें सीखने होंगे। तो इस कोर्स में क्या-क्या है हमने आपको बता दिया, और ये कोर्स हम अलग-अलग वीडियो में अपलोड करेंगे आपको एक ही टाइम पे। टाइम हम आपको बता देंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो अभी hacking क्या है, तो hacking मतलब किसी भी सिस्टम को, चाहे वो एनालॉग हो या फिर डिजिटल हो, उसको अपने मन मुताबिक मैनिपुलेट करके अपना काम करवाने को hacking कहा जाता है। तो hacking कभी-कभी बिना परमिशन के होता है, कभी-कभी परमिशन के होता है। ज़्यादातर hacking बिना परमिशन के ही होता है। और सबसे पहले एक डिस्क्लेमर बता दूं कि ये सारी चीज़ें हम एजुकेशन पर्पज़ के लिए सिखा रहे हैं, तो इसमें कोई भी हम आपको बढ़ावा नहीं दे रहे किसी भी तरीके के इलीगल hacking के लिए, हम इसके लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेंगे। सो आप जो भी करेंगे प्लीज़ परमिशन के साथ करना। तो अभी hacking विंडोज़ में भी, भी होता है और लिनक्स भी, भी होता है। लिनक्स जैसे एक ऑपरेटिंग सिस्टम है विंडोज़ की तरह, विंडोज़ जी यू आई है, लिनक्स भी जी यू आई होते हैं और कमांड लाइन भी है। तो लिनक्स के बहुत सारे लिनक्स ओपन सोर्स है और विंडोज़ ओपन सोर्स नहीं है। तो ओपन सोर्स का मतलब क्या है, तो विंडोज़ जिस कोड से बना है, विंडोज़ हर ऑपरेटिंग सिस्टम कोई ना कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से बनता है या फिर कई सारे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से बनता है, उसमें कोड होता है। तो वो कोड ओपन सोर्स मतलब आम जनता के लिए अगर अवेलेबल है तो उसे ओपन सोर्स कहा जाता है। अगर आम जनता के लिए अवेलेबल ना हो, ओनली फॉर डेवलपर्स के लिए अगर अवेलेबल हो तो उसे ओपन सोर्स नहीं कहा जाता है। तो विंडोज़ ओपन सोर्स नहीं है, इसीलिए आप उससे अपने मन मुताबिक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं बना सकते। बट लिनक्स एक ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो आप इसको अपने मन मुताबिक ढाल के अपने मन मुताबिक ऑपरेटिंग सिस्टम बना सकते हैं। तो ऐसे ही बहुत सारे डेवलपर ने बहुत सारे ऑपरेटिंग सिस्टम बनाया है लिनक्स से, उसके ओपन सोर्स कोड से। अभी लिनक्स के बहुत सारे वर्जन होते हैं, डेबियन वर्जन होते हैं और भी बहुत सारे वर्जन होते हैं। डेबियन में हम उबंटू चलाते हैं, नॉर्मली आप सब जानते होंगे, और उसमें से और एक होता है काली लिनक्स। तो अभी दोनों ही डिस्ट्रो है, दोनों ही लिनक्स डिस्ट्रो है, मतलब दोनों ही लिनक्स से बना हुआ है, उसके जो कोर मॉड्यूल होते हैं उससे ही बना हुआ है, बट डिफरेंट डिफरेंट टाइप के, उसके जी you I different है, उसका इंटरफेस टर्मिनल सब डिफरेंट है, उसके कुछ कोड सेम हो सकते हैं बट ज़्यादातर कोड डिफरेंट है। तो अभी हम काली लिनक्स इसमें यूज़ करेंगे इस hacking कोर्स में, क्योंकि काली लिनक्स सबसे बेहतर है hacking के लिए और इसमें बहुत सारे प्री टूल्स दिया गया है, प्री मॉड्यूल्स, और उससे आप आसानी से हैक कर सकते हैं। तो अभी काली लिनक्स, इसके बाद में हम देखेंगे काली लिनक्स कैसे इंस्टॉल करते हैं, अब काली लिनक्स को सेटअप कैसे करें और बेसिक्स ऑफ काली लिनक्स सीखेंगे। उसके बाद हम hacking में एंट्री करेंगे। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करना मत भूलना और प्लीज़ शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ, ताकि इस फ्री टाइम में आप एक नया hacking कोर्स सीख सकते हैं। और अगर कोई भी प्रॉब्लम आए तो प्लीज़ कमेंट में जाके, कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कीजिए, मैं सॉल्यूशन देने की कोशिश करूँगा। और अगर कोई गलती हो जाए मेरे से इस वीडियो में तो सॉरी, क्योंकि मेरे को भी सब कुछ नहीं पता है, अभी मैं सीख रहा हूँ, एक साल से सीख रहा हूँ, अभी भी सीख रहा हूँ। बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैं नहीं जानता, बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैं जानता हूँ। तो thanks for watching, have a nice day, bye bye.